हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारी बेकरी स्टाइल खस्ता सी चॉकलेटी cookies, जिसको आप एक बार बना के महीने भर तक इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं इसे। तो ये मैंने एक कप मैदा ले लिया है, एक टीस्पून मैंने इसमें बेकिंग पाउडर डाल लिया है और उसी कप के नाप से मैं हाफ कप इसमें पाउडर शुगर डाल रही हूँ। अब पहले ड्राई इंग्रेडिएंट को मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें टोटल वन फोर्थ कप उसी कप के नाप से घर का बना हुआ घी डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह पे बटर डाल लें और इसे अच्छे से हाथों से मसल के पहले पूरे में मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें मेरे पास चॉकलेट गनाश बना हुआ पड़ा है, वो चॉकलेट गनाश डाल रही हूँ मैं इसमें। ये देखिए, फुल भर के एक टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं इसमें। ये सारा पहुँच के डाल लेंगे और अब इसे भी मिक्स कर लेंगे हम हाथों की मदद से। और अगर ज़रूरत हो तो इसमें दो से तीन टेबल स्पून रूम टेम्परेचर का दूध डाल के इसका हम डो बना लेंगे। बस मसल मसल के डो नहीं बनाना है, बस इकट्ठा करना है हमें इसे। तो मैं इसका डो बना लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको recipe पसंद आ रही हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएँ कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएँ, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी बनाने की। तो अब ये देखिए, हम इसका डो बना लेंगे। मैंने इसमें दूध डाल लिया रूम टेम्परेचर का। ये देखिए, ज़्यादा मसलना नहीं है, बस इकट्ठा करना है, ये ध्यान रखें। अब हम इसकी cookies बना लेंगे। छोटी बड़ी जैसी आपको पसंद हो वैसी cookies बना लें। एकदम चिकनी बॉल बना के हम इसको हल्के से प्रेस कर लेंगे। बस ध्यान रखें इसमें दरारें जितनी कम होगी उतना बढ़िया होगा। और अब हम इसको ग्रीस की हुई प्लेट में रख लेंगे। ये देखिए, और ऐसे ही मैं बाकी के भी बना लेती हूँ। अब इन सबको बना के मैं इनके ऊपर ये डेसिकेट कोकोनट डाल रही हूँ। ये इसके ऊपर स्प्रिंकल करके हल्के हाथ से हम दबा देंगे ताकि ये इसके अंदर तक सेट हो जाए। ये देखिए इस तरीके से। और ऐसे ही सारी तैयार करके हम इनको 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख लेंगे। फ्रिज में रखना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, वरना cookies कुरकुरी नहीं बनेगी, खस्ता नहीं बनेगी। तो ऐसे ही सारी तैयार करके मैं इनको फ्रिज में रख लेती हूँ। और फिर हम इनको प्री हीटेड बाटी कुकर में 15 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे बेक करेंगे। आप ओवन में करना चाहते हैं तो 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए बेक कर लें। ये मैं इनको बेक करने रख रही हूँ 15 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो अब 15 मिनट बाद ये बेक होके तैयार है। इनको हल्का ठंडा होने के बाद ही आप डीमोल्ड करें फ्रेंड्स, वरना ये बिखर जाएगी। ये इतनी खस्ता बनी है। तो एक बार ये ठंडी हो जाए फिर मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ ये कैसी बनी है। तो अब ये हमारी खस्ता सी chocolatecookies तैयार है। ये देखिए, मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ ये कितनी खस्ता बनी है।
ये देखिए। तो फ्रेंड्स, आपको recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी ऐसे इजी वे में ये chocolatecookies घर पे बनाएं और इनको एंजॉय करें। Thank you.